मुझे लगता है कि महाविकास आघाड़ी का आरोप लगाना यही काम है। हमारा काम है लोगों का विकास करना, देश महाराष्ट्र का विकास करना और हर जाति धर्म के लोगों को न्याय देने की हमारी भूमिका है। लेकिन महाविकास आघाड़ी वाले हैरान हैं क्योंकि हमारे महायुति के सरकार ने लाडली बहना योजना हो या किसानों का कर्जा माफ होने का विषय हो या इलेक्ट्रिसिटी का बिल का विषय हो या नरेंद्र मोदी जी ने 80 करोड़ लोगों को फ्री में अनाज देने का विषय हो, महिला आरक्षण का बिल पास करने का निर्णय हो, 370 आर्टिकल हटाने का निर्णय हो, इकोनॉमिकल सेक्शन को 10% आरक्षण देने का विषय हो, रोड का डेवलपमेंट हो, एयरपोर्ट का डेवलपमेंट हो, कनेक्टिविटी बढ़ाने का काम हो और किसानों के खाते में पैसा डालने का विषय हो, किसानों का जो कानून बनाया था तो एक साल भर किसानों का आंदोलन चला और आखिर में नरेंद्र मोदी जी ने उनकी मांग को ध्यान में रखकर किसानों का कानून वापस लिया था। तो इसी तरह मतलब अनेक मुद्दों पर नरेंद्र मोदी जी का नेतृत्व पूरे देश भर में, पूरे दुनिया भर में बहुत ही एक्टिव नेतृत्व है और उसका फायदा महाराष्ट्र के इलेक्शन में होगा। लोकसभा के चुनाव में विपक्षी दलों को सफलता इसलिए मिली थी कि सत्ता तक तो पहुंचने की सफलता में मिली नहीं, लेकिन हमारी सीटें कम करने की सफलता उनको मिली और उसका कारण ये था कि संविधान बदलेगा, ये प्रचार राहुल गांधी और इंडिया आघाड़ी के लोगों ने किया था, उसका नुकसान हमें हुआ था। दलित वोट हो, माइनॉरिटी का वोट हो, तो जो हमें मिलने वाला वोट जो था वो हमको मिला नहीं था। लेकिन इस चुनाव में वो मुद्दा नहीं चल पाया है। इस चुनाव में लाडली बहना योजना का मुद्दा चला है और भी जो मैंने वो मुद्दे बताए वो सब मुद्दों पर मतलब लोग हमारे साथ रहेंगे और महायुति को जिस तरह एग्जिट पोल की रिपोर्ट आ रहे है उसके मुताबिक महायुति सरकार बना सकती है, इसी तरह की रिपोर्ट है। हम बहुत सारे इंडिपेंडेंट लोगों के संपर्क में हैं, जो हमारी अलायंस पार्टनर्स है हमारे, उनके साथ हम संपर्क में हैं और हमें सरकार बनाने में कोई दिक्कत आएगी नहीं। महायुति की सरकार जरूर महाराष्ट्र में बनेगी और जो वादे हमने किए हैं वो वादे पूरा करने का काम हमारी सरकार करेगी।